सो हेलो फ्रेंड्स आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रोनीत एचससी में इंद्रगा इंदनिविश्टी मीरपूर्ख से जुड़ी हुई एक कोर ने अपडेट के साथ तो मर्शी चांज की बात करने वाले है एग्जाम आपके 28 तारिक से स्ट ही एक साथ चलेंगे MMSC, MCOM, BABSC, BCOM के UG के 5th semester के और PG के 3rd semester के जो है एक्जाम होने वाले है 28 तारिक से admit card कहां से मिलेगा admit card आपको online निकालना है उसके बाद date sheet की बात करेंगे साथ ही बात करेंगे paper pattern की तो सभी doubt ये वीडियो देखने के बाद clear होने वाले सबसे पहले admit card आपको online कैसे निकालना है आपको simply ig1.ukenapply.com पे आजाना है उसके बाद आके आपको जो है या पर student login कर ल पर वो अपना username और password college से conduct करें college office से उसके बाद यहाँ पर हम direct sign in कर देंगे username password डालने के बाद username password डालने के बाद हमारा login हो जाता है और आपको जो है easily आपका admit card आपको available हो जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं redirect हो के हम login में आ गए हैं अपनी जो है यहाँ पर आप जै का है जो admit card यहाँ पर available हो गया है अब आपको simply यहाँ पर print पर click कर देना है और जो आपका admit card है वो आपका redirect होकर आपके पास open हो जाएगा यह आपका admit card है इसे में आपका exam से इंडर दिया गया है कि आपका exam किस college में होगा किस building में होगा उसके बाद बात कर लिते हैं date sheet की त साथ ही उनके exam 28 से लेकर और 8-10-2022 तक चलने वाले हैं 8-10-2022 तक इन students के exam चलने वाले हैं mercy charge 5th semester के इसी तरह से आप MMSC M.com की date sheet भी देख सकते हैं paper pattern की सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले evening shift में आपके लगबग exam होने वाले हैं 2-5-3 घंटे का आपका exam होने वाला है उसके बाद paper pattern में आपको किसी भी प्रकार की रिहायत नहीं दी गई यानि आपके exam नहीं any 4 base पे और नहीं any 5 base पे होंगे आपके direct हर unit में से आपका first question compulsory होने वाला है जो एक question आपका आता है जिसमें आपके अती लगूतरात्मक question आते हैं यानि जो एक number का एक question होते हैं जिस question करना होगा यानि आपको वालों को total five question ही को जो है solve करने है language के paper को छोड़ कर तो आपको किसी भी प्रकार से कोई भी छूट नहीं दी गई पहले जैसे कोरोना से पहले आपके exam होते थे वैसे ही आपके exam इस बार भी होंगे तीन घंटे का आपका paper होगा पूरा paper आप सोल्व कर सकते हैं तो यह अपडेट थी आप सभी students के लिए आगे अन्वाल अपडेट के लिए आप बने रमर साथ 40 वीडियो में इतना ही thanks for watching have a good day wait for next वीडियो